हेलो नमस्ते, वेलकम और welcome back to the educational channel of Botany Adda में आप सभी का स्वागत है। सो गाइज, आज हम फोटोसिंथेसिस चैप्टर के अंतर्गत अपना नेक्स्ट लेक्चर देखेंगे, जिसमें हम पढ़ेंगे C3 cycle या Calvin cycle या प्रकाश संश्लेषण की अंधकार अभिक्रिया। ठीक है, तीनों ही नाम एक ही हैं। और ये जो आपका टॉपिक है C3 cycle, one of the most important question है। जैसा कि आपने इसका थंबनेल में डायग्राम देखा होगा, घबराइएगा नहीं, काफ़ी इजी सा टॉपिक है और काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। चाहे आप बीएससी में हो चाहे आप एमएससी में हो, सभी के स्टूडेंट के लिए ये इंपॉर्टेंट है। ये जो हमारा C3 cycle है गाइज, इसे हम एक एक करके रिएक्शन के रूप में पढ़ेंगे, देन इसके बाद लास्ट में मैं आपको इसका डायग्राम बताऊंगी। ठीक है, सबसे पहले मैं आपको इसकी छः से सात रिएक्शन बताऊंगी, जिसमें आपका फर्स्ट प्रोडक्ट बनता है फ्रक्टोज करके, जो कि आपका एटमॉस्फेयर में चला जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड का सिंथेसिस होता है। ठीक है, सिंथेसिस के रूप में। और इसके बाद मैं आपको छः से सात रिएक्शन बताऊंगी जिससे आपका रीजनरेशन होता है प्रथम स्थायी उत्पाद का। ठीक है, तो एक एक करके हम ये सारी रिएक्शंस को कवर करेंगे और अपना जो C3 cycle है Calvin cycle, उसे कवर करेंगे। सो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये आपका। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, ये जो आपका C3 cycle है, इसे तीनों ही नाम से एग्जाम में पूछा जाता है। Calvin cycle करके भी पूछा जाता है, C3 cycle करके भी पूछा जाता है और फोटोसिंथेसिस की डार्क रिएक्शन करके भी पूछा जाता है। तो सबसे पहले मैं आपको इसका नाम स्पष्ट कर देती हूँ कि इनका नाम किस आधार पर रखा गया, जिससे आपको याद करना इजी हो जाएगा। ठीक है, तो इस अभिक्रिया में प्रकाश की आवश्यकता नहीं होती है, ये प्रकाश की उपस्थिति अथवा अनुपस्थिति दोनों में होता है, इसलिए इसे प्रकाश संश्लेषण का डार्क रिएक्शन या अंधकार अभिक्रिया के नाम से जाना जाता है, क्योंकि इसमें लाइट की आवश्यकता नहीं होती है। ये लाइट के प्रेजेंस में भी हो सकती है ये रिएक्शन और लाइट के एब्सेंस में भी हो सकती है, इसलिए ये डार्क रिएक्शन या अंधकार रिएक्शन के रूप से भी जाना जाता है Calvin cycle. देन इसके बाद है 1946 में कैल्विन वेंसन ने इस चक्र या साइकिल का अध्ययन किया, इसलिए इनके नाम के आधार पर इसे Calvin cycle के नाम से जाना जाता है या कैल्विन चक्र के नाम से जाना जाता है। इसके बाद इस साइकिल में तीन कार्बन वाला प्रथम स्थायी यौगिक यानी फर्स्ट स्टेबल कंपाउंड बनता है, जो कि आपका होता है थ्री फास्फोग्लिसरिक एसिड, जो कि आपका थ्री कार्बन वाला होता है, इसीलिए इसे C3 cycle के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, चूँकि इसमें प्रकाश की आवश्यकता नहीं होती इसलिए इसे अंधकार अभिक्रिया के नाम से जाना जाता है। इसकी खोज Calvin cycle ने की थी, इसलिए इसे कैल्विन चक्र के नाम से जाना जाता है। और इसमें थ्री कार्बन वाला स्टेबल कंपाउंड बनता है, इसलिए इसे C3 चक्र के नाम से भी जाना जाता है। आई होप आपको इसके नाम क्लियर हुए होंगे। अब मैं आपको इसका इंट्रोडक्शन बताती हूँ, ये जो Calvin cycle है ये किस टाइप से वर्क करता है। ठीक है, तो कैल्विन वेंसन नामक जो साइंटिस्ट थे, इन्होंने इसकी खोज की और क्लोरेला नामक एक कोशिकीय शैवाल में कार्बन पथ की खोज करने के लिए रेडियो एक्टिव ट्रेसर का प्रयोग किया। ठीक है, कैल्विन वेंसम ने क्या किया, एक क्लोरेला नामक शैवाल ली जो कि आपकी एक कोशिकीय होती है, उसमें कार्बन के पथ की खोज करने के लिए रेडियो एक्टिव ट्रेसर तकनीक का प्रयोग किया। देन प्रयोग में उन्होंने प्लांट को चौदह कार्बन परमाणु भार वाले सी ओ टू गैस दी, जिससे ये पता चला कि जो चौदह परमाणु भार वाली सी ओ टू है वो कार्बन परमाणु अवशोषित होकर किन किन यौगिकों में उपस्थित होता है। ठीक है, और इन सभी को किस में उपस्थित है, किस में नहीं है, किस टाइप से चलता है, इन सभी को उन्होंने एक साइकिल के रूप में, इन सभी रिएक्शन को उन्होंने एक साइकिल के रूप में प्रस्तुत किया और एक साइकिल टाइप दिया, इसलिए इसे Calvin cycle के नाम से जाना जाता है। इसके बाद 1961 में कैल्विन वेंसन ने इस खोज के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया। प्रकाश संश्लेषण में फर्स्ट स्टेबल कंपाउंड थ्री कार्बन वाला बनता है जो कि आपका फास्फोग्लिसरिक एसिड होता है, जिसमें चौदह कार्बन परमाणु पाया जाता है। ठीक है, तो ये इसका इंट्रोडक्शन है जो कि कैल्विन वेंसम ने दिया। इसके बाद देखिए आप सी थ्री प्लांट क्या होते हैं, मैं आपको बता देती हूँ। सी थ्री प्लांट वे प्लांट होते हैं जो केवल Calvin cycle के द्वारा सी ओ टू का स्थिरीकरण करते हैं, फिक्सेशन करते हैं, उन्हें सी थ्री प्लांट कहते हैं। ठीक है, सी थ्री प्लांट होते हैं जो कि Calvin cycle के अनुसार सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड का फिक्सेशन या स्थिरीकरण करते हैं, सी थ्री प्लांट कहलाते हैं या सी थ्री पौधे कहलाते हैं। अब हम बढ़ते हैं अपना इंपॉर्टेंट टॉपिक C3 cycle पे। कैसे चलता है ये सी थ्री साइकिल, ध्यान से सुनिएगा, रिएक्शन वेरी इंपॉर्टेंट है। जो भी आपका प्रोडक्ट है, जो भी आपके रिएक्टेंट हैं, उन सबको आपको थोड़ा सा याद करना पड़ेगा। बिल्कुल भी टफ नहीं है, बिल्कुल इजी सा टॉपिक है ये आपका सी थ्री साइकिल। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखते हैं इसकी रिएक्शंस। छः से सात रिएक्शन देखेंगे जिसमें आपका स्टेबल कंपाउंड बनेगा लास्ट में फ्रक्टोज करके। ठीक है, तो ये जो साइकिल है इसमें बहुत सारी अभिक्रियाएं होती हैं जो कि निम्न है। सबसे पहला है राइबुलोज फाइव फॉस्फेट। याद रखिएगा राइबुलोज फाइव फॉस्फेट के सिक्स मॉलिक्यूल एटीपी के सिक्स मॉलिक्यूल के द्वारा फास्फोराइलेटेड होकर राइबुलोज वन फाइव डाई फॉस्फेट के सिक्स मॉलिक्यूल उत्पन्न करते हैं और यह क्रिया फास्फोराइबुलोज काइनेज एंजाइम की उपस्थिति में होती है और एटीपी एडीपी में चेंज होता है। देखिए क्या हुआ, सबसे पहले आपका राइबुलोज फाइव फॉस्फेट के सिक्स मॉलिक्यूल काम करते हैं। ठीक है, सबसे पहली रिएक्शन में राइबुलोज फाइव फॉस्फेट के सिक्स मॉलिक्यूल वर्क करते हैं एटीपी वर्क करती है। ये दोनों मिलकर एटीपी आपकी एडीपी में चेंज हो जाती है। देन आपका राइबुलोज फाइव फॉस्फेट जो है वो राइबुलोज वन फाइव डाई फॉस्फेट में चेंज हो जाता है। रिएक्शन में देखिए ribulose five phosphate ribulose one five diphosphate में चेंज हो गया। जो आपका एटीपी है उसके सिक्स मॉलिक्यूल एडीपी में चेंज हो गए। ये क्रिया आपकी फास्फोराइबुलोज काइनेज एंजाइम की उपस्थिति में होती है। सो देखिए एक बात गाइज और बता देती हूँ मैं आपको, ये आप मॉलिक्यूल जो है वो भले ही भूल जाएं तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन ये जो एंजाइम है जो कि आपकी रिएक्शन को कंप्लीट कराते हैं, इनको याद रखना वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मॉलिक्यूल आगे पीछे हो सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, बट ये एंजाइम के नाम आपको पर्टिकुलर तरीके से याद रखना है, ठीक है। तो मैं आपको एंजाइम पर ज़्यादा फोकस दूंगी मॉलिक्यूल की अपेक्षा, ठीक है। फर्स्ट रिएक्शन कंफर्म हुई आपको, ribulose five phosphate ribulose one five diphosphate में चेंज होता है, एटीपी एडीपी में चेंज होती है, सभी के सिक्स सिक्स मॉलिक्यूल यूज होते हैं, ठीक है। और ये जो प्रोसेस होती है ये फास्फोराइबुलोज काइनेज एंजाइम की उपस्थिति में होती है, ठीक है। अब देखते हैं हम सेकंड स्टेप। सेकंड स्टेप में फर्स्ट स्टेप में जो बना आपका राइबुलोज वन फाइव डाईफॉस्फेट, उसके सिक्स मॉलिक्यूल सी ओ टू के साथ मिलते हैं, सी ओ टू के साथ जुड़ते हैं। देन सिक्स कार्बन वाला एक अनस्टेबल कंपाउंड, एक अस्थायी यौगिक बनाते हैं, जो कि आपका थ्री कार्बन वाला फास्फोग्लिसरिक एसिड होता है, या फिर शॉर्ट में से बोलते हैं पीजीए, ठीक है। क्या हुआ, ribulose one five diphosphate carbon dioxide के सिक्स मॉलिक्यूल के साथ जुड़े, देन आपका सिक्स कार्बन वाला अनस्टेबल यानी अस्थायी कंपाउंड बना, और जो आपका अनस्टेबल कंपाउंड है वो चेंज हो गया पीजीए में, यानी थ्री कार्बन वाला स्टेबल कंपाउंड फास्फोग्लिसरिक एसिड में, ठीक है। और इसके ट्वेल्व मॉलिक्यूल बन गए। और इस प्रकार राइबुलोज वन फाइव डाईफॉस्फेट के सिक्स मॉलिक्यूल के द्वारा थ्री फास्फोग्लिसरिक एसिड के ट्वेल्व अणु का निर्माण हो जाता है, ठीक है। ये आपकी सेकंड स्टेप होती है। देन इसके बाद थर्ड स्टेप आती है। इसमें क्या होता है, जो आपका थ्री फास्फोग्लिसरिक एसिड बना, यानी इसके जो ट्वेल्व मॉलिक्यूल बने, वो फिर से एटीपी के ट्वेल्व मॉलिक्यूल के साथ जुड़ते हैं और फॉस्फोराइलीकृत होते हैं। देन इसके बाद आपका बन जाता है वन थ्री डाई फास्फोग्लिसरिक एसिड, ठीक है। इसके ट्वेल्व मॉलिक्यूल बन जाते हैं और ये क्रिया होती है आपकी फास्फोग्लिसरोकाइनेज एंजाइम के प्रेजेंस में, ठीक है। ये क्रिया होती है फास्फोग्लिसरोकाइनेज एंजाइम के प्रेजेंस में और लास्ट में एटीपी एडीपी के अणुओं में चेंज हो जाता है।
तो ये हुई आपकी थ्री स्टेप, ठीक है। फर्स्ट स्टेप में आपका जो राइबुलोज है वो राइबुलोज वन फाइव डाईफॉस्फेट में चेंज हुआ। Then ribulose one five diphosphate जो है वो पी जी ए में चेंज हुआ। Then P G A जो है वो आपका वन थ्री डाईफॉस्फोग्लिसरिक एसिड में चेंज हुआ, ठीक है। ये रिएक्शन यदि आपको चेंज हो गई ना तो जो आपको थंबनेल में डायग्राम दिख रहा है Calvin cycle का, वो आपको बिल्कुल इजीली समझ आ जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। बस इन रिएक्शन को ध्यान दीजिएगा आप, ठीक है। बढ़ते हैं आगे, फोर्थ रिएक्शन है आपकी। इसमें क्या होता है, जो आपका बना वन थ्री डाईफॉस्फोग्लिसरिक एसिड, इसके ट्वेल्व मॉलिक्यूल रिड्यूस्ड हो जाते हैं, ठीक है, अवकृत हो जाते हैं और रिड्यूस्ड होकर थ्री फास्फोग्लिसरेल्डिहाइड के ट्वेल्व मॉलिक्यूल का निर्माण करते हैं। क्या होता है, जो आपका वन थ्री डाईफॉस्फोग्लिसरिक एसिड बना उसके मॉलिक्यूल रिड्यूस्ड हुए और थ्री फास्फोग्लिसरेल्डिहाइड के मॉलिक्यूल में चेंज हो गए। Then यह क्रिया होती है आपकी कोएंजाइम N A D P H two के ट्वेल्व अणु की उपस्थिति में, ठीक है। रिएक्शन देखिए, one three diphosphoglyceric acid plus N A D P H two, N A D P H two change हो गया एन ए डी पी में, और जो आपका वन थ्री डाईफॉस्फोग्लिसरिक एसिड था वो चेंज हो गया आपका ट्वेल्व फास्फोग्लिसरेल्डिहाइड में, जो कि आपका थ्री कार्बन वाला कंपाउंड होता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट रिएक्शन है फिफ्थ। इसमें थ्री फास्फोग्लिसरेल्डिहाइड के अणु आइसोमेराइज्ड होते हैं, यानी समावयवीकृत होते हैं, और आइसोमेराइज्ड होकर डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट का निर्माण करते हैं। ये याद रखिएगा, थ्री फास्फोग्लिसरेल्डिहाइड जो है वो चेंज हुआ यानी आइसोमेराइज्ड हुआ और डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट में चेंज हुआ, ठीक है। स्वयं में समावयवीकृत होते हैं और डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट में चेंज होते हैं, ठीक है। इधर पे कोई भी एंजाइम वर्क नहीं करता क्योंकि ये अपने ही मॉलिक्यूल में आइसोमेराइज्ड होते हैं। इसके बाद नेक्स्ट रिएक्शन है, अगेन थ्री फास्फोग्लिसरेल्डिहाइड के मॉलिक्यूल डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट के अणु के साथ जुड़कर फ्रक्टोज वन सिक्स डाईफॉस्फेट का निर्माण करते हैं और यह क्रिया एल्डोलेज एंजाइम के द्वारा उत्प्रेरित होती है। देखिए क्या हुआ, जो आपका थ्री फास्फोग्लिसरेल्डिहाइड बना था वो जुड़ जाता है डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट के थ्री मॉलिक्यूल के साथ, ठीक है, और चेंज हो जाता है फ्रक्टोज वन सिक्स डाईफॉस्फेट के थ्री मॉलिक्यूल में, ठीक है। और ये जो प्रोसेस होती है ये आपकी एल्डोलेज एंजाइम के प्रेजेंस में होती है। बस सिंपल सा क्या हुआ, जो थ्री फास्फोग्लिसरेल्डिहाइड था वो डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट के मॉलिक्यूल के साथ जुड़ा और फ्रक्टोज वन सिक्स डाईफॉस्फेट में चेंज हो गया।
देन जो सेवेंथ रिएक्शन है उसमें आपका फ्रक्टोज वन सिक्स डाईफॉस्फेट से फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट का फॉर्मेशन हो जाता है। कैसे होता है? प्रत्येक फ्रक्टोज वन सिक्स डाईफॉस्फेट के मॉलिक्यूल एक फॉस्फेट की हानि होती है, यानी जितने भी आपके फ्रक्टोज वन सिक्स डाईफॉस्फेट के मॉलिक्यूल हैं उनमें से एक फॉस्फेट मॉलिक्यूल की हानि हुई और वो चेंज हो गया आपका फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट में, और यहाँ पर एंजाइम वर्क करता है फॉस्फेटेज एंजाइम। ठीक है, यानी ये जो रिएक्शन होती है आपकी फॉस्फेटेज एंजाइम की सहायता से होती है। ठीक है, तो आपका जो फ्रक्टोज है यानी फ्रक्टोज वन सिक्स डाईफॉस्फेट है वो चेंज हो जाता है फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट में। सिंपल है। देन आपका निर्माण हो गया फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट का। अब ये जो आपका फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट है ये अन्य शर्कराओं जैसे ग्लूकोज, सुक्रोज, मंड, स्टार्च इन सब में चेंज हो जाता है, परिवर्तित हो जाता है और इस प्रकार वायुमंडल में सी ओ टू का उपयोग कार्बोहाइड्रेट के संश्लेषण में होता है। ठीक है, ये आपका आधा साइकिल जो है वो कंप्लीट हो गया Calvin cycle या कैल्विन चक्र का, जिसमें आपका फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट बना और जो फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट है वो चेंज हो गया आपके विभिन्न प्रकार के शर्कराओं में और इस प्रकार वायुमंडलीय सी ओ टू का यूज़ कार्बोहाइड्रेट के संश्लेषण में होता है। इसके बाद अब हम देखेंगे इसका पुनः उत्पत्ति कैसे होती है, यानी ये जो आपका फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट है इसका री उत्पादन कैसे होता है राइबुलोज में, है ना। फर्स्ट स्टेप में था ना हमारा राइबुलोज, उसमें कैसे रीजनरेशन होता है आपका फ्रक्टोज का। ठीक है, समझ आया आपको? छः से सात रिएक्शन ये कंप्लीट हो गई अपनी शुरू की फर्स्ट। इसके बाद अब हम छः से सात रिएक्शन देखते हैं इसकी रीजनरेशन की। ये जो आपका फ्रक्टोज सिक्स फास्फेट है ये कैसे कन्वर्ट होता है राइबुलोज में। ठीक है, तो राइबुलोज डाईफॉस्फेट की पुनः उत्पत्ति, इसे पेंटोज फॉस्फेट पथ के नाम से भी जाना जाता है, जो अब हम देखने वाले हैं, और ये हमारी रीजनरेशन रिएक्शन भी कहलाती है। ठीक है, तो देखते हैं दोनों फॉस्फेट्स कौन कौन से। सबसे पहला थ्री फास्फोग्लिसरल्डिहाइड और दूसरा डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट। ये दोनों जो फास्फेट हैं ये आपकी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं आगे के रिएक्शंस में। ठीक है, तो राइबुलोज वन फाइव डाईफॉस्फेट का पुनः उत्पादन यानी रीजनरेशन में भाग लेते हैं ये दोनों ही फास्फेट आपके, और इन प्रक्रियाओं का क्रम निम्न अनुसार होता है। यानी कि जो आपका राइबुलोज वन फाइव डाईफॉस्फेट बनेगा, यानी इसका रीजनरेशन होगा किससे, जो आपका ऊपर बना ना फ्रक्टोज सिक्स फास्फेट, इससे बनेगा अब आपका राइबुलोज वन फाइव डाईफॉस्फेट, इसका रीजनरेशन होगा। और ये जो आपके दोनों फास्फेट हैं थ्री फास्फोग्लिसरल्डिहाइड और डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फास्फेट, ये दोनों जो फास्फेट हैं ये वर्क करेंगे। ठीक है, तो देखते हैं हम अब आगे का रिएक्शन। सबसे पहली रिएक्शन में जो आपका बना फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट, इसके दो अणु थ्री फास्फोग्लिसरल्डिहाइड के दो अणु के साथ मिलकर और क्रिया करके दो अणु जाइलुलोज फाइव फॉस्फेट के बनाते हैं तथा दो अणु इरिथ्रोस फोर फॉस्फेट के बनाते हैं और यह क्रिया आपकी ट्रांसकीटोलेज एंजाइम की उपस्थिति में होती है। सिंपल सी रिएक्शन है, कुछ भी नहीं हुआ गाइस। जो आपका फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट ऊपर बना था वो दो अणु थ्री फास्फोग्लिसरल्डिहाइड के अणुओं से जुड़ जाता है, ठीक है, और उससे जुड़कर जाइलुलोज फाइव फॉस्फेट के टू मॉलिक्यूल और इराइथ्रोस फोर फॉस्फेट के टू मॉलिक्यूल का निर्माण करता है, ठीक है। और ये जो आपकी प्रोसेस है ये ट्रांसकीटोलेज एंजाइम की उपस्थिति में होती है। रिएक्शन देखिए आप, ये आपका थ्री फास्फोग्लिसरल्डिहाइड है, इससे जुड़ा आपका फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट, ये क्रिया हुई ट्रांसकीटोलेज एंजाइम की उपस्थिति में। देन आपका फॉर्मेशन हो गया जाइलुलोज फाइव फॉस्फेट का और इराइथ्रोस फोर फॉस्फेट का, ठीक है। ये आपकी रीजनरेशन की फर्स्ट स्टेप होती है या फर्स्ट रिएक्शन होती है, ठीक है। और ये जो प्रोसेस है ये ट्रांसकीटोलेज एंजाइम की उपस्थिति में होती है। एंजाइम आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद सेकंड रिएक्शन देखिए अब आप। सेकंड रिएक्शन में इराइथ्रोस फोर फॉस्फेट के two molecule dihydroxy acetone phosphate के दो मॉलिक्यूल के साथ जुड़कर स्यूडोहेप्टुलोज वन सेवन डाईफॉस्फेट के दो मॉलिक्यूल का निर्माण करते हैं, जो कि आपका सेवन कार्बन वाला यौगिक होता है और एल्डोलेज एंजाइम महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, ठीक है। ऊपर मैंने आपको बताया था दो फॉस्फेट वर्क करेंगे, तो यहाँ पे आपका डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट वर्क कर रहा है, ठीक है। फर्स्ट स्टेप में बना आपका जो इरिथ्रोस फोर फॉस्फेट है उसके दो मॉलिक्यूल वर्क कर रहे हैं, दोनों ही जुड़कर आपका स्यूडोहेप्टुलोज वन सेवन डाईफॉस्फेट के मॉलिक्यूल का निर्माण कर रहे हैं और ये प्रोसेस आपकी एल्डोलेज एंजाइम की उपस्थिति में हो रही है, ठीक है। रिएक्शन देखिए, इराइथ्रोस फोर फॉस्फेट जो कि आपका फोर कार्बन वाला मॉलिक्यूल है, डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट के मॉलिक्यूल से जुड़ा जो कि आपका थ्री कार्बन वाला यौगिक है, एल्डोलेज एंजाइम ने वर्क किया, देन आपका फॉर्मेशन हो गया स्यूडोहेप्टुलोज वन सेवन डाईफॉस्फेट के मॉलिक्यूल्स का, ठीक है, जो कि आपका सेवन कार्बन वाला कंपाउंड है। तो ये आपकी रीजनरेशन की सेकंड स्टेप हो गई। इसके बाद थर्ड स्टेप देखिए। थर्ड स्टेप में क्या होता है, जो आपका स्यूडोहेप्टुलोज वन सेवन डाईफॉस्फेट के मॉलिक्यूल बने उसमें से एक फॉस्फेट की हानि होती है, जिससे कि जो आपका स्यूडोहेप्टुलोज वन सेवन डाईफॉस्फेट है वो चेंज हो जाता है स्यूडोहेप्टुलोज सेवन फॉस्फेट में, और ये जो प्रोसेस है ये आपकी फास्फेटेज एंजाइम की उपस्थिति में होती है। कुछ भी नहीं हुआ इस रिएक्शन में गाइस, जो आपका स्यूडोहेप्टुलोज वन सेवन डाईफॉस्फेट था उसमें से एक फॉस्फेट के मॉलिक्यूल की हानि हुई, ठीक है, और जो आपका वन सेवन डाईफॉस्फेट है वो चेंज हो गया स्यूडोहेप्टुलोज सेवन फॉस्फेट में, ठीक है। रिएक्शन देखिए, स्यूडोहेप्टुलोज वन सेवन डाईफॉस्फेट, फॉस्फेटेज एंजाइम ने वर्क किया और एक फॉस्फेट की हानि हुई और चेंज हो गया आपका स्यूडोहेप्टुलोज सेवन फॉस्फेट में, ठीक है। ये आपकी रीजेनरेशन की थर्ड स्टेप है। देन फोर्थ रिएक्शन में देखिए क्या होता है, pseudoheptulose seven phosphate again three phosphoglyceraldehyde के दो मॉलिक्यूल के साथ जुड़कर राइबुलोज फाइव फॉस्फेट और जाइलुलोज फाइव फॉस्फेट के दो अणुओं का निर्माण करते हैं। ये क्रिया ट्रांसकीटोलेज एंजाइम की उपस्थिति में होती है। क्या हुआ, ऊपर वर्क कर रहा था आपका डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट, अब यहाँ पे जो आपकी स्टेप है फोर्थ स्टेप, इसमें थ्री फास्फोग्लिसरल्डिहाइड फॉस्फेट जो है वो यूज होगा, ठीक है। जो आपका बना स्यूडोहेप्टुलोज सेवन फॉस्फेट, वन सेवन से जो आपकी हानि हुई फॉस्फेट की उससे बना स्यूडोहेप्टुलोज सेवन फॉस्फेट, वो अगेन जुड़ जाता है आपका थ्री फास्फोग्लिसरल्डिहाइड के टू मॉलिक्यूल के साथ। देन क्रिया होती है और क्रिया के बाद आपका जो एंजाइम ने वर्क किया ट्रांसकीटोलेज एंजाइम ने, और चेंज हो गया आपका राइबुलोज फाइव फॉस्फेट में और जाइलुलोज फाइव फॉस्फेट में, ठीक है। सिंपल सा रिएक्शन है, देखिए स्यूडोहेप्टुलोज सेवन फॉस्फेट जुड़ा आपका थ्री फास्फो ग्लिसरल्डिहाइड के साथ, ट्रांसकीटोलेज एंजाइम ने वर्क किया, देन आपका दो प्रोडक्ट बन गए, सबसे पहला बना आपका राइबुलोज फाइव फॉस्फेट और सेकंड बना जाइलुलोज फाइव फॉस्फेट, जो कि आपके पांच कार्बन वाले कंपाउंड होते हैं दोनों ही, ठीक है। देन इसके बाद नेक्स्ट रिएक्शन देखिए, इसमें क्या होता है, जाइलुलोज फाइव फॉस्फेट के फोर मॉलिक्यूल आइसोमेराइज्ड होकर राइबुलोज फाइव फॉस्फेट के मॉलिक्यूल का निर्माण करते हैं और यह क्रिया राइबुलोज फॉस्फेट आइसोमरेज एंजाइम की उपस्थिति में होती है। क्या हुआ, जो ऊपर बना आपका जाइलुलोज फाइव फॉस्फेट, उसी के फोर मॉलिक्यूल आइसोमेराइज्ड हो जाते हैं, समावयवीकृत हो जाते हैं और राइबुलोज फाइव फॉस्फेट के मॉलिक्यूल का निर्माण करते हैं, ठीक है। और ये जो आपकी प्रोसेस है ये राइबुलोज फॉस्फेट आइसोमरेज एंजाइम की उपस्थिति में होती है, ठीक है।
चूँकि यहाँ पे आपका राइबुलोज बन रहा है, राइबुलोज फाइव फास्फेट बन रहा है, इसलिए एंजाइम राइबुलोज फास्फेट हो गया। चूँकि यहाँ पे जाइलुलोज फास्फेट के जो मॉलिक्यूल हैं वो आइसोमेराइज्ड हो रहे हैं, तो इस टाइप से आपका आइसोमरेज एंजाइम वर्क कर रहा है। थोड़ा सा आपको चीज़ों को याद रख के एंजाइम के नाम याद रखना है तो काफ़ी ईजी है, याद हो जाएंगे, है ना। तो रिएक्शन देखिए इसकी, जाइलुलोज फाइव फॉस्फेट के मॉलिक्यूल आइसोमेराइज्ड हुए और चेंज हो गया आपका राइबुलोज फाइव फॉस्फेट में, और एंजाइम ने वर्क किया जो कि है राइबुलोज फॉस्फेट आइसोमरेज एंजाइम, ठीक है। इसके बाद लास्ट रिएक्शन है आपकी, अंत में राइबुलोज फाइव फॉस्फेट के सभी सिक्स मॉलिक्यूल राइबुलोज वन फाइव डाईफॉस्फेट में पुनः परिवर्तित या रिकन्वर्ट हो जाते हैं और इस टाइप से आपका साइकिल चलता है, जिसे C3 cycle, Calvin cycle या फोटोसिंथेसिस की डार्क रिएक्शन के रूप में जाना जाता है, ठीक है। तो बिल्कुल इजी सा आपका ये जो साइकिल है। लास्ट में क्या होता है, जो आपका राइबुलोज फाइव फास्फेट है ये चेंज हो जाता है आपका राइबुलोज वन फाइव डाईफॉस्फेट में, ठीक है, रिकन्वर्टेड हो जाता है। पहले मैंने आपको जो सात रिएक्शन बताई हैं उनमें आपका फर्स्ट प्रोडक्ट बना जो कि आपका कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में सिंथेसिस हुआ या वायुमंडल में चला गया, जो भी है, जो कि आपका आधा रिएक्शन था Calvin cycle का। देन मैंने आपको रीजनरेशन रिएक्शन बताया जिसमें मैंने आपको सेवन स्टेप बताए। सो इस टाइप से आपका कंप्लीट हो गया टोटल चौदह रिएक्शन में आपका C3 cycle, ठीक है। अब मैं आपको इसका डायग्राम बता देती हूँ। तो जो जो आपने रिएक्शन याद की हैं उनको आप एज it is लिख दीजिएगा डायग्राम में, ठीक है। तो ये देखिए रेड एरो जो है यहाँ से आपका रिएक्शन, यहाँ से आपका जो साइकिल है वो स्टार्ट हो रहा है राइबुलोज फाइव फॉस्फेट से, फिर बन गया आपका ribulose one five diphosphate, then three phosphoglyceraldehyde, then one three diphosphoglyceraldehyde, then three phosphoglyceraldehyde dehydrogenase enzyme के प्रेजेंस में, देन इस टाइप से ये देखिए आपका, then three phosphoglyceraldehyde, then dihydroxy acetone phosphate, fructose six phosphate में टूटा जो कि आपका डाई हाइड्रोक्सी एसीटोन फास्फेट के फाइव मॉलिक्यूल का निर्माण हुआ, जिससे आपके थ्री मॉलिक्यूल यूज हो गए फ्रक्टोज वन सिक्स डाईफॉस्फेट बनने में। बाकी बचे आपके दो मॉलिक्यूल जो हैं उनसे आपका स्यूडोहेप्टुलोज वन सिक्स डाईफॉस्फेट मॉलिक्यूल का निर्माण हो गया, फिर स्यूडोहेप्टुलोज सेवन फॉस्फेट का निर्माण हो गया, देन आपका जाइलुलोज बना और इरिथ्रोज बना, फिर इसके बाद आपका लास्ट में हो गया राइबुलोज फाइव फॉस्फेट का निर्माण, ठीक है। तो इस टाइप से चलता है आपका Calvin cycle. बहुत ही ज़्यादा इजी है, जो मैंने आपको रिएक्शन बताई है उन्हीं को आपको इस साइकिल के रूप में लिख देना है। इंग्लिश में लिखो या हिंदी में लिखो, आपके नंबर बिल्कुल भी नहीं कटेंगे।
जैसा कि मैंने आपको बताया बीएससी और एमएससी दोनों के स्टूडेंट के लिए ये इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। कोई भी प्रॉब्लम आए आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं। आई होप वीडियो आपको क्लियर हुआ होगा। नोट्स ज़रूर आप लिखिएगा, हर वीडियो में मैं आपको बोलती हूँ, काफ़ी इजी लैंग्वेज में मैं आपको नोट्स प्रोवाइड करती हूँ, तो नोट्स ज़रूर आप पर्टिकुलर तरीके से लिखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। So thank you so much for watching, keep on learning. Guys video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।